तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के दो चैप्टर, चैप्टर नंबर बारह और तेरह, इन दोनों चैप्टर का कंप्लीट सोल्यूशन करने वाले हैं। यानी कि इन दोनों चैप्टर से जितने भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों के बुक में पूछे गए हैं वो सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट कराने वाली हूँ। तो वीडियो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए कंप्लीट देखिएगा ताकि हर एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना आप लोगों को समझ में आ सके और कोई भी डाउट इन दोनों चैप्टर के सोल्यूशन से आप लोगों के माइंड में ना रहे, ठीक है ना। और स्टार्टिंग में मैं आप लोगों को कहूँगी कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, फटाफट लाइक कर देना है आप लोगों को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। व्हाट्सएप ग्रुप जितने भी है चारों तरफ शेयर कर देना है। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any further delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। और एक चीज़ मैं यहाँ पर सबसे पहले क्लियर कर दूँ कि जो मैं आप लोगों को चैप्टर नंबर एट और नाइन का क्वेश्चन आंसर कराई थी और चैप्टर नंबर एट का नाम था Promise, ठीक है। तो एट नाइन का क्वेश्चन आंसर जब मैं कराई थी तो मिसअंडरस्टैंडिंग से एट नाइन का ना होकर वो नाइन टेन का क्वेश्चन आंसर था, ठीक है। यानी कि जो Promise नाम का चैप्टर है चैप्टर नंबर एट, उसका क्वेश्चन आंसर छूट गया है। एट नाइन जब मैं कराई थी तो वो नाइन टेन था और फिर टेन और एलेवन कराई तो वो टेन और एलेवन ना होकर एलेवन और ट्वेल्व था। और आज के इस वीडियो में ट्वेल्व और थर्टीन होने वाला है, तो इसी वजह से मैं सोची कि ट्वेल्व और थर्टीन, एलेवन और ट्वेल्व तक तो हो गया है, यानी कि ट्वेल्व तक क्वेश्चन आंसर हो गया है। थर्टीन कराने के बजाय थर्टीन और फोर्टीन, यानी कि फोर्टीन कराने के बजाय थर्टीन और वो जो एट चैप्टर छूटा हुआ था उसका क्वेश्चन आंसर करा देती हूँ। एक बार फिर से ज़रा ध्यान से सुन लीजिए, चैप्टर नंबर एट और नाइन का क्वेश्चन आंसर करा रही थी, हालांकि चैप्टर नंबर एट नहीं था, वो नाइन था, नाइन और टेन का हुआ था, एट छूट गया था, ठीक है। फिर दस और ग्यारह कराई तो वो दस ग्यारह नहीं था, ग्यारह और बारह था। और आज के इस वीडियो में बारह और तेरह कराने वाली हूँ, तो बारह और तेरह ना कराकर मैं तेरह तो कंप्लीट कराऊंगी, यानी कि तेरह चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कराऊंगी, लेकिन बारह ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। तो तेरह होगा और एक जो चैप्टर एट छूटा हुआ था उसको हम लोग कंप्लीट कर लेंगे और फिर इसके अगले वीडियो से चौदह और पंद्रह इसी तरह चलेगा, फिर सोलह उसके अगले वीडियो में, सोलह सत्रह, ठीक है। मतलब कि अब जितना चैप्टर आप लोगों को अगले वीडियो में कंप्लीट कराऊं अब सीक्वेंस में चलेगा। बस ये एक जो चैप्टर छूट गया था जिसकी वजह से ये गड़बड़ी हो गई थी, वो जो है ना चैप्टर नंबर एट आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट करा रही हूँ। और इसके पहले वाले वीडियो में जो बारह चैप्टर तक हुआ था तो फिर नेक्स्ट चैप्टर तेरह हो जाएगा। तो देखिए चैप्टर नंबर एट जो Promise नाम का चैप्टर था उसका सबसे पहला सवाल है मुख्तसर सवालात में, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस में, कि अम्मो के एक बेटे हमीद के बारे में बताएं। यहाँ पर अम्मो का एक छोटा बेटा रहता है हमीद, सबसे छोटा बेटा रहता है ये, उसी के बारे में आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि हमीद अम्मो का छोटा बेटा था। अम्मो के बाकी तीनों बड़े बेटे तो डॉक्टर इंजीनियर बर, इंजीनियर बनकर अमेरिका चले गए थे, लेकिन हमीद की तबीयत पढ़ाई में नहीं लगती थी। सारा दिन निकम्मे दोस्तों के साथ घूमता रहता था। कभी तलबा यूनियन का झंडा थामे सड़कों पर घूम रहा है तो कभी किसी सियासी पार्टी के साथ नारे लगा रहा है। फिर एक दिन मालूम हुआ कि वह किसी सियासी पार्टी में शामिल हो गया। इम्तहान करीब आने पर स्टडी के लिए अब्बा जब उसको ताकीद करते थे तो कहता था, मुझे इस साल इम्तहान ही नहीं देना है, बल्कि इलेक्शन के लिए काम करना है। इस तरह वह तालीम से बिल्कुल महरूम हो गया और वो एक मिनिस्टर बन गया। ठीक है, तो ये हो गया हमीद के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को बताना था। यहाँ पर कितने अच्छे तरीके से खूबसूरत लफ्ज़ों का यूज़ करके आंसर लिख दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि अम्मो के चारों बेटों के नाम और उनके काम बताइए। जवाब में लिखा गया है कि अम्मो के चारों बेटों के नाम खुर्शीद, रशीद, जमशीद और हमीद हैं। उनमें खुर्शीद शिकागो में डॉक्टर थे, रशीद भी अमेरिका में इंजीनियर थे और जमशेद भी न्यूयॉर्क में इंजीनियर थे। सबसे छोटा सबसे छोटा घर ही पर रहता था, यानी कि सबसे छोटा बेटा जो हमीद था वो घर पर ही रहता था। वो अपने माँ बाप के साथ रहता था, पढ़ाई में उसका दिल नहीं लगता था, इसलिए सियासत का रुख किया और कुछ दिनों के लिए मरकज़ी हुकूमत में वज़ीर बन गया, यानी कि मंत्री बन गया। ठीक है, तीसरा सवाल देखते हैं कि अम्मू दुखी क्यों थी। जवाब में लिखा गया है कि उलझी सांसों के दर्द को थामे अम्मू दिल ही दिल सोच रही थी। सुनसान घर, खाली कमरे, सूना आंगन, अंधेरे कमरे में अकेली लेटी वह दर्द से तड़प रही थी। किसी दवा का कोई असर नहीं होता, बदन का कोई हिस्सा काबू में न था। कांपते हाथों से पानी की बोतल उठाने की कोशिश करती तो सारा बिस्तर भींग जाता। अम्मो ने जायदाद बेचकर चारों बेटों को डॉक्टर इंजीनियर बनाया। अच्छी डिग्रियां मिलते ही उन सब के पंख निकल आए और उन्होंने अमेरिका की तरफ परवाज़ की ठानी। अम्मो दरअसल इन्हीं बातों से दुखी थी, इन्हीं बातों को सोच रही थी और अम्मो दुखी थी। ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर कि अम्मो क्यों दुखी थी। आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल है कि अम्मो के बेटे ने अम्मो के बेटों ने उनकी मौत के वक्त साथ क्यों नहीं दिया। तो जवाब में देखिए लिखा गया है कि अम्मो बिस्तर अलालत पर पड़ी हुई थी, कैंसर उनके सारे जिस्म में फैल गया था, गोया कि अम्मो मौत के आगोश में है। हिंदुस्तान में मुकीम एक बेटे को छोड़कर अमेरिका में बसे उसके बकिया तीनों बेटे अपने अहल व अयाल के साथ अम्मो की इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए आए थे कि माँ के जनाजे को कांधा देंगे, मगर माँ की यह ख्वाहिश भी पूरी नहीं हुई। कांधा देने वाला उसका आखिरी बेटा हिंदुस्तान में रहते हुए भी सियासी मसरूफियत की वजह से नहीं आ सका। बाकी तीन, तीनों बेटे जो थे बाकी बेटे भी महदूद वक्त लेकर आए थे। माँ की मौत पर ताख़ीर देखकर वापस लौट गए, यानी कि माँ की मौत में लेट हो गया तो वो समय निकाल कर आए थे, ठीक है, तो फिर वो चले गए, मौत में लेट हो गया तो इस तरह माँ की मौत में किसी बेटे ने साथ नहीं दिया, ठीक है, ये हो गया आंसर। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि अफसाना Promise की रोशनी में आज के अहद के इंसानी रिश्तों पर इजहार ख़्याल कीजिए, ठीक है, चलिए देखते हैं जवाब। जिलानी बानो के ज़ेर निसाब अफसाना Promise में आज की तेज़ रफ्तार मादी ज़िंदगी में इंसानी रिश्तों के खोखलेपन पर ज़रबकारी लगाई गई है। चुनांचे इस कहानी में एक ज़ईफ़ माँ की बेबसी का अलमिया है। कहानी में एक ज़ईफ़ माँ को अम्मो की किरदार की शक्ल में पेश किया गया है। अम्मो दो सालों से बिस्तर मर्ग पर बेयार व मददगार पड़ी हुई हैं। उनको कैंसर जैसे मौज़ी मर्ज़ का आर्ज़ा हो गया है। किसी वक्त भी उनकी मौत वाक़ हो सकती है। अम्मो के चार बेटे हैं, जिनमें तीन बड़े बेटे, तीन जो बेटे हैं वो बड़े डॉक्टर इंजीनियर बनकर अमेरिका में खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। छोटा बेटा हिंदुस्तान में मुकीम है, लेकिन सियासी मसरूफ़ियत में उसको माँ को देखने की फ़ुर्सत नहीं है। तीनों बेटों ने माँ के जनाजे को कांधा देने का वादा कर रखा था। जब अलालत की संगीनी की खबर मालूम हुई तो तीनों बेटे अपने वादे की तकमील के लिए हिंदुस्तान आए आए भी, लेकिन महदूद फुर्सत की वजह से मौत से क़ब्ल ही चले गए। यानी कि वादे को पूरा करने के लिए वो लोग हिंदुस्तान आए भी, लेकिन महदूद फुर्सत की वजह से वो वापस मौत होने से पहले ही लौट गए। यानी कि समय कम था, कम समय लेकर आए थे और मौत जब समय पर नहीं हुई तो वापस लौट गए। यहाँ तक कि एक दो रोज़ में ही अम्मो की मौत वाक़ हो गई तो छोटा बेटा भी हिंदुस्तान में रहने के बावजूद जनाजा में नहीं आया। अम्मो के अपनों को सिर्फ अपनी पड़ी थी, दिल से नहीं चाहने के बावजूद महज दबाव और माँ से दिखावे की मोहब्बत निभाने के लिए अपनी अपनी कोशिश में एक के बाद एक के बाद दीगर तमाम भाई बेनकाब हो गए। अफसाने में बयान किए गए वाक़यात और अदा किए गए मुकालमात से साफ वाज़ेह होता है कि मौत के हाथों झूल रही माँ से उसके बेटे उसके बेटों के रिश्ते में खोखलापन, तसन्नो और रियाकारी बल्कि मक्कारी आ गई थी। उस दौर के मादा परस्त, जाह तलब और तैश पसंद माहौल ने माँ जैसे मुक़द्दस रिश्तों के लिए उनके दिल से मोहब्बत व अखलाक जैसी आला इंसानी कदरों को छीन कर रख लिया था। वह हद दर्जा सफ़ाक, बेदर्द और बेरहम बन चुके थे। अभी माँ की मौत वाक़ हुई नहीं और उसे नज़े के आलम में ही छोड़कर चुपके से सभी रुखसत हो गए और इंसानी रिश्तों का अमली तौर पर मजाक उड़ाया है। ठीक है, तो ये हो गया आंसर। देख सकते हैं आप लोग कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिखा गया है।
आप लोगों को भी इसी तरीके से अपनी भाषा में एकदम सिंपल साधारण लफ्ज़ का यूज़ करके आंसर लिखना है, ठीक है। दूसरा सवाल है कि Promise अफसाने का खुलासा यानी कि तलखीश पेश कीजिए, मतलब कि खुलासा कर देना है, शॉर्ट कट में आप लोगों को लिखना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि पेश नज़र अफसाना Promise जिलानी बानो का एक हकीकत पसंद अफसाना है। इस अफसाना में जाह तलबी और मादा परस्ती के नतीजे में इंसानी रिश्तों के खोखलेपन की अक्कासी की गई है। कहानी कुछ यूँ है कि हिंदुस्तान के एक मतमूल ख़ानदान में अम्मो नाम की एक ख़ातून है। अम्मो इस कहानी की मरकज़ी किरदार भी हैं, यानी कि मेन कैरेक्टर हैं, और एक जागीरदार ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं। उनके शौहर वकील हैं जिनकी वकालत बराए नाम ही चलती है। एक ज़ी शऊर ख़ातून होने की वजह से अम्मो ने अपने बेटे को आला तालीम दिलवाया। उनके चारों बेटे बलातरतीब इस तरह हैं: जमशेद, खुर्शीद, रशीद और हमीद, जिनमें तीनों बड़े बेटे अम्मो को जिनमें तीनों बड़े बेटों को अम्मो ने जायदाद बेचकर डॉक्टर, इंजीनियर वगैरह बनवाया, लेकिन छोटा बेटा हमीद पढ़ने की तरफ राग़िब नहीं था। चुनांचा उसने एक सियासी पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर लिया और रफ्ता रफ्ता मरकज़ में वज़ीर के ओहदे तक पहुंच गया। तीनों बड़े बेटे अमेरिका के मुख्तलिफ़ मकामात पर मुलाज़मत की वजह से माँ को छोड़कर अमेरिका चले गए और वहाँ खुशहाल ज़िंदगी गुजारने लगे और बाल बच्चों को अमेरिकन तालीम में हमतन मसरूफ़ हो गए, ठीक है। इसी बीच अम्मो को कैंसर जैसे मूज़ी मर्ज़ ने दबोच लिया। अब वह दो सालों तक साहब फरा साहब फ़राश ही रही और टेलीफोन के ज़रिए कभी अगर माँ से बेटों की गुफ्तगू हो जाती थी। जब कैंसर का मर्ज़ लाहक हो गया और अम्मो के पूरे दो साल हो गए तो फ़ोन से भी बातें कम होने लगी। अम्मो के सभी बेटे और भाई ने यह अहद किया था कि हम लोग माँ के जनाजे में माँ की मैयत को कांधे देंगे। मैं सभी बे मैं सभी बेटे शरीक सफ़र हो गए। मतलब कि इसी चीज़ को, मतलब ये जब याद आया, ये वादा याद आया, तो इसी को लेकर जो है ना सभी बेटे शरीक हो गए। जब माँ की हालत नाजुक हो चली तो बेटों का फ़ोन किया, बेटों को फ़ोन किया गया, यहाँ पर को रहेगा, बेटों को फ़ोन किया गया। तीनों अमेरिका वाले बेटे आए भी, लेकिन उनके पास छुट्टियाँ महदूद थी, यानी कि बहुत ही कम समय लेकर आए थे और माँ की मौत में कई दिनों ताख़ीर हो गई, इसलिए वह लोग डॉलर और रियाल देकर चले गए। यहाँ तक कि छोटा बेटा हमीद भी हिंदुस्तान में रहते हुए जनाजे में शरीक नहीं हो सका और माँ अपनी तश्ना ख्वाहिश लेकर दुनिया से चली गई, ठीक है। मतलब कि अम्बो नाम की वो जो माँ थी, बूढ़ी माँ, उसकी ये ख्वाहिश थी, वो उसने वादा उस वो वादा ली थी, वो Promise ली थी कि उसके चारों बेटे जो है ना उसके कांधा देंगे, लेकिन अहम वक्त पर जो है ना उसके बेटे जो है ना उसका साथ छोड़ देते हैं। बताइए ऐसा बेटा होने का फ़ायदा ही क्या, इससे अच्छा है कि बेटे ही ना रहे, ठीक है। तीसरा सवाल है कि Promise अफसाने की रोशनी में जिलानी बानो की किरदार निगारी को वाज़ेह कीजिए। अब यहाँ पर जवाब में देखिए क्या लिखा गया है कि जिलानी बानो के इस अफसाने Promise में किरदार निगारी ही असल बुनियाद है, यानी अफसाना निगार ने किरदारों की ज़िंदगी के तजुर्बे को दिखाया है और उसके हवाले से इस दौर के मुआशरती रिश्तों की सच्चाई को ज़ाहिर किया है, ख्वाह यह सच्चाई कितनी ही कड़वी क्यों ना हो। इस अफसाने की मरकज़ी किरदार माँ है, जिसे अम्मो के नाम से पेश किया गया है। ठीक है, मतलब कि अभी जो अभी का जनरेशन है ना, अभी के जनरेशन का सच्चाई जो है ना, ये ज़ाहिर किया गया है इस कहानी के ज़रिए। अम्मो अपने शौहर वकील साहब की मौत के बाद किसी बेटे के पास नहीं रह पाती हैं। उनके बेटों ने जानबूझकर अपनी मसरूफियात का बहाना बनाकर माँ को आबाई मकान में रहने पर मजबूर कर दिया। अपने जिस्मानी तकालीफ को सहती हुई वो अपनी दिली कर्ब को भी झेलती रहती हैं। कोई अम्मों की परवाह नहीं करता है, मगर बेटों की तई वो अपनी फितरती मोहब्बत का इजहार करती रहती हैं। ये अलग बात है कि कोई इस जज्बे की कदर करने वाला नहीं है। मतलब कि बेटा कितना भी धुतकार दे अपनी माँ को, लेकिन माँ माँ होती है। चाहे कितना भी आप मतलब अपने माँ को नज़रअंदाज कर दीजिए, लेकिन माँ जो होती है ना, हमेशा अपने बच्चों का ख्याल रखती है, उससे प्यार से बात करती है। तो उसी तरह यहाँ पर भी कंडीशन था। बिस्तर मर्ग पर अम्मों को इस तल्ख हकीकत का एहसास होता है, साथ ही ज़िंदगी की हक़ाइक़ का इरफान भी उसे हासिल होता है। अफसाने की इब्तिदा और इंतहा दोनों में अम्मों का अमल इरफान हकीकत की ऐन मुताबिक है। अफसाने के दूसरे पैराग्राफ और आखिर के चंद इक़्तिबासात में यह पता चलता है कि माँ ने हकीकत का इरफान हासिल किए कर लिया है। बिस्तर मर्ग पर अम्मों के साथ बेटे सर झुकाए खड़े हैं और अम्मों ने देख लिया कि किसी की आंख में आंसू नहीं है। अम्मों की खादमा ख्वाजा बी ने जब उनकी आंखें खोल आंखें खुली देखी तो डर गई कि शायद उन्होंने लड़कों को जाते हुए भी देख लिया है। इस अफसाने में जिलानी बानो की किरदार निगारी का फ़न अपने उरूज पर है। उन्होंने अफसाना में किरदारों की पेशकश में फ़नकाराना सलाहियत का इजहार किया है। माँ के किरदार का अनमिट नक्श और उसके दर्द से कारी का अटूट रिश्ता बनाने में यह अफसाना बेहद कामयाब है। तो ये हो गया आंसर। अब यहाँ पर चैप्टर नंबर एट जो छूट गया था, इसका क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गया। मुख्तसर सवालात भी कर लिए और तवील सवालात भी हो गया। अब यहाँ से जो चैप्टर नंबर थर्टीन है उसका क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर ट्वेल्व तक कंप्लीट कर चुके हैं। तो ये थर्टीन का जो है क्वेश्चन है। मुख्तसर सवालात में सबसे पहला सवाल है कि आंखों के दिए कब बुझ जाते हैं। Mera safar नाम का चैप्टर है, चैप्टर नंबर थर्टीन Mera safar, ठीक है, उसी का ये क्वेश्चन आंसर है। आंखों के दिए कब बुझ जाते हैं, तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि शायर अली सरदार जाफरी ने ज़ेर निसाब नज़्म Mera safar को एक वसी तनाज़ुर में पेश किया है। चुनांचा सफ़र से शायर की मुराद कायनात का सफ़र है और मौत तो सफ़र की एक मंजिल है, यानी आगे भी सफ़र जारी रहेगा। इस नज़्म में आँखों के दिए बुझ जाने का मतलब यह है कि जब मौत आती है तो जिस्म के तमाम अज्जा की तरह आँख भी बेजान हो जाती है और उसकी रोशनी ख़त्म हो जाती है। ठीक है, तो आँखें आँखों के दिए कब बुझ जाते हैं, इसका आंसर तो आप लोगों को पता चल गया होगा, जब मौत आने वाली होती है तो उस वक्त आंखों के दिए बुझ जाते हैं, यानी कि आंखों से देखने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है, आंखों से उसकी रोशनी ख़त्म हो जाती है। ठीक है, दूसरा सवाल है कि शायर ने तड़पते कतरे की क्या खूबी बयान की है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि अली सरदार जाफरी ने इस नज़्म Mera safar में ज़्यादातर इस्तिआराती ज़ुबान इस्तेमाल किया है। चुनांचे शायर ने इस नज़्म में अपने आप को एक तड़पता हुआ कतरा करार दिया है और तड़पते हुए कतरे की कुछ खुसूसियात भी बयान की हैं। शायर कहता है कि कतरा गरचा दरिया का कमतरीन हिस्सा है, फिर भी वह अपने वजूद को दरिया में ज़म करके सफ़र में मसरूफ़ रहता है। माज़ी की सुराही से निकलकर हाल की तामीर करता है और हाल के सफ़र से मुस्तकबिल का तसव्वुर पेश करता है। तो ये खूबी बताई है शायर ने तड़पते कतरे की। ठीक है, तीसरा सवाल देखिए, मौत की आमद से पहले यानी कि मौत आने से पहले जो मंज़र पेश किया गया है उसे अपने अल्फाज में बयान कीजिए। जवाब में लिखा गया है कि अली सरदार जाफरी ने अपने नज़्म Mera safar में इब्तिदा में ही मौत का एक मंज़र पेश किया है। चुनांचे शायर कहता है कि इंसान की ज़िंदगी का सफ़र पाए तकमील को पहुँचेगा तो एक दिन ऐसा आएगा कि आंखों की रोशनी ख़त्म हो जाएगी, हाथों की हरकत ख़त्म हो जाएगी, ज़ुबान की गोयाई छीन ली जाएगी और इंसान तितली की तरह दुनिया से उड़ जाएगा और मौत से हमकिनार हो जाएगा। ठीक है, तो ये मौत की आमद से पहले का मंज़र पेश किया गया है Mera safar नाम के नज़्म में। वो यहाँ पर कितने खूबसूरत अंदाज में लिख दिया गया है आंसर। चलिए चौथा सवाल है कि मौत के बाद शायर किस तरह अमर हो जाएगा। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर निसाब नज़्म Mera safar के आखिर में शायर अली सरदार जाफरी कहते हैं कि मैं मौत के बाद अमर हो जाऊंगा। इसकी कैफियत यह होगी कि जब मैं मर जाऊंगा तो लोग मुझे याद करेंगे। अगर मैंने दुनियावी ज़िंदगी में अच्छा काम किया है तो लोग मुझे अच्छाई से याद करेंगे, यानी मेरी अच्छाई ही मरने के पीछे ज़िंदा रखेगी। पांचवा सवाल है कि ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाएगी, यह बताकर शायर किस हकीकत की तरफ इशारा कर रहा है। ज़ेर निसाब नज़्म Mera safar में शायर अली सरदार जाफरी ने इस्तिआराती ज़ुबान इस्तेमाल किया है। चुनांचे ज़ुबान के पत्ते से मुराद नुत्क़ व सदा की तितली है। चुनांचे शायर कहता है कि मेरे मरने के बाद भी मेरी ज़िंदगी के सूखे पत्तों से हंसने की आवाज़ सुनाई देगी, यानी कि मौत के बाद बज़ाहिर तो ज़ुबान की गोयाई सल्ब कर ली जाएगी, लेकिन वह ज़ुबान लेकिन वह ज़ुबान हाल से खामोशी में सब कुछ कह रही होगी। ठीक है, तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, तवील सवालात हैं यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि अली सरदार जाफरी की नज़्म निगारी की खुसूसियत वाज़ेह कीजिए।
ठीक है, यानी कि अली सरदार जाफ़री जो है ना, उनकी नज़्म निगारी की खुसूसियत विशेषताएं बतानी है कि अली सरदार जाफ़री जब नज़्म लिखते हैं तो उसमें कौन कौन सी विशेषताएं होती हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए जवाब में क्या लिख दिया गया है कि इस सवाल का जवाब देखिए अली सरदार जाफ़री की नज़्म गुफ्तगू में ही, यानी कि गुफ्तगू नज़्म को पढ़ेंगे। गुफ्तगू नज़्म की जो क्वेश्चन आंसर कराई थी, यानी कि इसके पहला वाला जो चैप्टर था, ये चैप्टर नंबर थर्टीन है ना, तो ट्वेल्व जब मैं क्वेश्चन आंसर कराई थी, ट्वेल्व जो चैप्टर है उसका नाम है गुफ्तगू और तेरह नंबर ये जो चैप्टर है इसका नाम है Mera safar। तो गुफ्तगू और Mera safar, इन दोनों चैप्टर के राइटर अली सरदार जाफ़री हैं। तो अली सरदार जाफ़री की नज़्म निगारी की खसूसियत ऑलरेडी चैप्टर नंबर ट्वेल्व का जब मैं क्वेश्चन आंसर करा रही थी तो उसी में बताया जा चुका है। तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि इस सवाल का जवाब आप गुफ्तगू नाम का जो चैप्टर है नज़्म, उसी के क्वेश्चन आंसर में देखिए आपको मिल जाएगा। यानी कि इसका पहला वाला वीडियो अगर आप लोग देखें तो समझिए कि आप लोगों को पता होगा अली सरदार जाफ़री की नज़्म निगारी की खसूसियत, जो कि मैं क्वेश्चन आंसर कराई थी तो उसमें आप लोगों को बताई भी थी। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल देखते हैं। Mera safar नज़्म में मंज़र निगारी पर एक नोट लिखिए। यानी कि Mera safar नज़्म जो है इसमें किस तरह की मंज़र निगारी की गई है, जिस तरह से मंज़र निगारी की गई है उसकी विशेषता बतानी है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर निसाब नज़्म Mera safar के शायर अली सरदार जाफ़री हैं। इस नज़्म में शायर ने फ़लसफ़ियाना अंदाज़ इख्तियार किया है। उनकी यह नज़्म मंज़र निगारी की बेहतरीन मिसाल है। चुनांचे शायर फ़रमाते हैं कि मौत हर जानदार के लिए लाज़मी है, लेकिन उसके साथ पैदाइश का अमल भी जारी रहता है। शायर ने मौत के सफ़र की मानवियत को इस नज़्म में पेश किया है। उसने पहले ही मिसरे में कहा है, फिर एक दिन ऐसा आएगा कि मौत से पहले आँख की रोशनी चली जाएगी, ज़ुबान से उसकी गोयाई छीन ली जाएगी। अब तक ज़िंदगी में इंसान जो भी खुशगवार लम्हे गुजार चुका है, मौत से पहले वह तमाम यादें मस्ख हो जाती हैं, महफ़िलें वीरान नज़र आने लगती हैं, यहाँ तक कि खून की रफ़्तार और दिल की धड़कनें भी ख़त्म हो जाती है। ज़िंदगी में यही मौत की अलामत है। शायर ने इस हकीकत को बयान करने के लिए इंसानी अज़ा की इन इस्तारों का इस्तेमाल किया है। आँखों के दिए, हाथों के कंवल, ज़ुबान के पत्ते से नुत्क़ व सदा की तितली। इस तरह उसने वक्त और अपनी ज़ात के इस्तारों से नज़्म को एक शायराना हुस्न अता किया है। मतलब इशारे में, इस्तारा यूज़ करके इशारे में उन्होंने कहा है, डायरेक्ट नहीं बोला है, इशारे में कहा है। जैसे कि आँखों के दिए बुझ जाने का मतलब क्या, आँखों से रोशनी चली जाएगी। तो यहाँ पर डायरेक्ट नहीं बोल रहे हैं, इशारा करके बोल रहे हैं आँखों के दिए बुझ जाएंगे, यानी कि आँखों की रोशनी चली जाएगी। हाथों की कवल कुमलाएंगे, यानी कि हाथों से काम करने की जो सलाहियत है वो ख़त्म हो जाएगी, हाथों से ताकत चली जाएगी और ज़ुबान के पत्ते से नुत्क़ व सदा की तितली उड़ जाएगी। ये भी इस्तारा ही है।
यानी कि इशारा करके बोला गया है कि ज़ुबान से आवाज़ की तितली उड़ जाएगी, यानी कि ज़ुबान से आवाज़ नहीं निकलेगी। ठीक है, शायर का दावा है कि लोग मुझे मौत के बाद भी याद करेंगे, जब मैं दुनियावी ज़िंदगी में कुछ अच्छा काम कर जाऊंगा, मेरी अच्छाई ही मुझे मरने के बाद ज़िंदा रखेगी। बिल्कुल बेशक शायद शायर का ये जो सोच है वो बिल्कुल सही है। इनके मौत हो जाने के बाद भी देखिए इनकी नज़्म को पढ़ा जा रहा है, इनको याद किया जा रहा है। ठीक है,
तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के दो चैप्टर, चैप्टर नंबर 12 और 13, इन दोनों चैप्टर का कंप्लीट सोल्यूशन कर चुके हैं। जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों के बुक में इन दोनों चैप्टर से, वो सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को कंप्लीट करा चुकी हूँ। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी कन्फ्यूज़न है तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दीजिएगा, हो सकेगा तो अगले वीडियो में उस कन्फ्यूज़न को क्लियर कर दूँ। ठीक है, आज के इस वीडियो में जो कुछ भी आप लोगों को समझाया गया है अगर समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो एक बार कमेंट बॉक्स में ये भी लिखकर बता दीजिएगा कि हाँ चीज़ें समझ में आई है, ताकि हमें भी संतुष्टि मिले। और वीडियो को अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दें, जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।